नमस्कार, मैं हूं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं the inside story. तो भारतीय जनता पार्टी बिहार में सत्ता से बाहर हो गई है, इस बात का गुस्सा भी है और परेशानी भी खड़ी हो गई है भारतीय जनता पार्टी के सामने कि बिहार में वो अकेली हो गई है। ऐसे में वो एक विकल्प तलाश रही है, तो वो विकल्प क्या Chirag Paswan है? क्योंकि उन्हें केंद्रीय मंत्री के पद पर अब आसीन किया जाएगा, बैठाया जाएगा, ये खबरें निकलकर सामने आ रही हैं। तो ऐसे में दो हज़ार चौबीस की क्या तैयारी बीजेपी की तरफ से चल रही है? बिहार के बिहार के मद्देनजर अगर देखें तो सियासत किस तरह से बीजेपी साधने की कोशिश कर रही है, इसके पीछे की INSIDE STORY क्या है, आज जानने की कोशिश करेंगे। Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे बीच है। संजीव जी, बीजेपी के राम से मिलने को अब जो है हनुमान तैयार है, ये माना जाए, और इसके पीछे क्या गणित बैठाई जा रही है बिहार के अंदर सियासत साधने के लिए बीजेपी की तरफ से?
देखिए, अभी तक ये सूचना तो Chirag Paswan की तरफ से नहीं आई है कि कुछ ऐसा प्रपोजल है और वो तैयार है, लेकिन ये जो जानकारी आ रही है वो भारतीय जनता पार्टी के कैंप से भी आ रही है और लोगों का एक मानना है कि नीतीश कुमार के खिलाफ रहे Chirag Paswan अब जब नीतीश कुमार चले गए हैं बीजेपी के विरोधी खेमे में, तो जाहिर है कि उनकी निकटता अब भारतीय जनता पार्टी से बढ़ेगी।
हम्म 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 हम्म
और ये गुणागणित इसीलिए क्योंकि आज भारतीय जनता पार्टी के पास सहयोगी के नाम पर आ, कुछ खास लोग हैं नहीं, जबकि दूसरी तरफ भारत बिहार में जबकि दूसरी तरफ सात पार्टियों का एक गठबंधन उनके खिलाफ खड़ा है, जो कि जातीय गुणागणित में भारतीय जनता पार्टी से बीस पड़ता है।
बिहार में। हम्म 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 हम्म
तो आज की तारीख में ऐसे में जबकि नीतीश कुमार एनडीए में नहीं हैं, क्या एनडीए में चिराग वापसी कर सकते हैं और क्या जो वापसी की शर्तें होंगी वो एक मंत्री पद के तौर पर होंगी?
हम्म
इस बात की अटकलें बहुत दिनों से लगाई जा रही थी, क्योंकि उनके पिता और लोक जनशक्ति पार्टी के संस्थापक रामविलास पासवान नरेंद्र मोदी के दोनों कार्यकालों में मंत्री रहे, लेकिन उसके बाद जब उनका देहांत हुआ तो ये जगह जो है वो दे दी गई उनके चाचा को।
हम्म हम्म
पारिवारिक विवाद भी हुआ और पार्टी टूटकर दो धड़ों में बट गई। जो उनके चाचा हैं पशुपति पारस, फिलहाल जो मंत्री हैं केंद्र में, पिछले एक सालों में ये दिखा है कि बिहार की ज़मीन पर उनका राजनीतिक रसूख Chirag Paswan से कम है और जो पासवान समुदाय के वोट्स हैं ख़ास तौर पर वो ज़्यादातर या यूँ कहें कि सारे के सारे वो Chirag Paswan के पाले में ही हैं।
हम्म
और ऐसे में प्रासंगिकता चाचा को मंत्रिमंडल में रखने की बहुत ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व को दिख रही होगी, कहा नहीं जा सकता है। तो कई फैक्टर्स हैं।
जैसे जैसे कि आ, हम देख पा रहे हैं कि Chirag Paswan की जो सियासत है वो छह परसेंट वोटों के आसपास है, उनका जो आधार वोट माना जाता है। तो क्या इतना आधार बीजेपी को मजबूती दे देगा बिहार के अंदर कि लोकसभा चुनाव की जो चालीस सीटें हैं उसमें कुछ बेहतर कर जाए, बहुत बेहतर कर जाए बीजेपी?
देखिए, रामविलास पासवान की शुरुआत एक दलित नेता के तौर पर हुई थी और उनकी राजनीति बहुत दिनों तक वंचित समाज, पिछड़ा समाज, अकलियतों, इन सब के बीच रही।
हम्म हम्म
और ये भी सच है कि जो अपर कास्ट सोसाइटी है उससे भी उनकी अदावत नहीं थी, तो उनकी स्वीकार्यता कमोबेश समाज के करीब करीब हर वर्ग में थी और उन्होंने अपनी राजनीति उस तरह से चलाई थी।
हम्म
लेकिन बाद में जब नीतीश कुमार सत्ता में आए तो उन्होंने जो राजनीतिक प्रयोग किए उसमें उन्होंने मुसलमानों में पसमांदा मुस्लिम बनाया, जो कि बैकवर्ड मुस्लिम्स का समूह होता है और जो आ, संख्या में जो अपर कास्ट मुस्लिम्स होते हैं, अशराफ, उनसे ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा होता है, खुद किया था।
हम्म जिसका जिक्र कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री ने भी किया। हम्म
तो उस तरह से उन्होंने पसमांदा मुसलमानों के एक समूह को रिकॉग्नाइज किया और कहा कि असली वोट तो इनके पास है।
हम्म हम्म
उसी प्रकार उन्होंने ओ बी सी में भी ई बी सी, यानी कि ओ बी सी में वो जो कि सबसे पिछड़े ओ बी सी हैं, एक्सट्रीमली बैकवर्ड कास्ट्स की संरचना की वो कल्पना किया और उसका एक अलग वोट बैंक तैयार कर दिया, क्योंकि उनकी मान्यता थी कि ओ बी सी में ज़्यादा मलाई केवल यादवों को मिला है, तो बैकवर्ड कास्ट में बाकी के जो कास्ट्स हैं उनको लाभ नहीं हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
उसी प्रकार उन्होंने दलितों में एक महादलित वर्ग बना दिया और महादलित वर्ग में बिहार की बाईस दलित जातियों में से इक्कीस दलित जातियों को महादलित कर दिया और एक पासवान जाति को उन्होंने केवल दलित रखा।
हम्म हम्म हम्म
मतलब उन्होंने साबित किया कि दलितों में पासवान जो हैं वो ज़्यादा लाभार्थी हैं, ज़्यादा लाभान्वित हैं। ओ बी सी में जो यादव हैं वो ज़्यादा लाभार्थी हैं, ज़्यादा लाभान्वित हैं। और उसी प्रकार मुसलमानों में जो पासमानदा नहीं हैं, अशरफ हैं, वो ज़्यादा लाभार्थी हैं, लाभान्वित हैं। और इसी कारण से उन्होंने वंचितों का एक समूह बनाया, एक वोट बैंक के रूप में तैयार उन्होंने किया और वोट बैंक बना भी, उनको चुनाव दर चुनाव उसका फायदा हुआ है। इसी कारण से ये जो आप कह रहे हैं कि पाँच छः परसेंट वोट्स की राजनीति, ये छः परसेंट वोट इसीलिए क्योंकि उनकी अपनी जाति छः परसेंट के आसपास बिहार में आती है और इसी कारण से चूंकि महादलित वर्ग बन गया और ये दलित समुदाय के नेता बना दिए गए, नीतीश कुमार के द्वारा, तो ये जो ऐसा कॉइनेज था, एक ऐसी शब्दावली गढ़ दी उन्होंने कि वो ऐसा लगता है जैसे कि उसने अपनी जगह बना ली है।
हम्म हम्म
तो इसीलिए अब आप भी कह रहे हैं दलित समाज का नेता बनना, जाहिर है कि वो ज़्यादा बड़ा पहचान है। मायावती केवल जाटव की नेता तो है नहीं, वो जाटव जाति से आती हैं, लेकिन वो दलित समाज की नेता हैं। उसी प्रकार जगजीवन राम कोई केवल वाल्मीकि समाज से तो आ, उनका ताल्लुक नहीं था, वो तो बड़े वर्ग के नेता थे, या केवल महार जाति से तो अंबेडकर को हम लोग आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं। तो इसी प्रकार एक पर्टिकुलर कास्ट से आने की वजह से उस जाति वर्ग का समर्थन तो हासिल होता है नेता को, लेकिन उनका फैलाव ज़्यादा होता है, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि ये जो छः परसेंट वोट होते हैं, बिहार की राजनीति हो या उत्तर प्रदेश की, अगर एक बड़े वोट बैंक के साथ जुड़ते हैं तो फिर ये बड़े वोट बैंक के लिए एक मल्टीप्लायर इफेक्ट का काम करते हैं। जैसे मान लीजिए कि किसी के बीस परसेंट वोट हैं पहले से, तो वो छब्बीस परसेंट वोट यकायक हो जाते हैं। तो हालांकि राजनीति इतना सीधा टू प्लस टू फोर नहीं होता है, लेकिन ये होता है कि पॉलिटिकल कास्ट कुछ कास्ट होते हैं, और पासवान जाति बिहार में पॉलिटिकल कास्ट है क्योंकि वो वोट करती है, उसके वोट जो हैं वो ज़ाया नहीं जाते हैं, वो वोट करने पहुंचती है। और वो ऐसी जाति होती है जिसके वोट कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि वो संतरी का काम करते हैं, चौकीदार का काम करते हैं गांव में, उनका जो पेशा होता है, तो वो मजबूत लाठी लेकर उस तरह से वो अपने आप को पोजीशन किया हुआ है सोसाइटी में, तो उनके वोट कोई दबा नहीं सकता है कि हम दबा देते हैं, आप वोट न करिए। आप कुछ होते हैं जो वोट नहीं करने जाते हैं डर के मारे, तो ये जाति उसमें नहीं आती है। तो बड़ी निर्णायक हो जाती है जब फासला बहुत कम का रहता है, और कभी मान लीजिए तीन चार फीसदी का फासला रहता है जी उपविजेता और विजेता के बीच में, तो ये जातियां जिधर जाती हैं, छोटे छोटे दलों वाली जो जाति आधारित दल होते हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाती है।
अच्छा, कुछ शर्तें भी Chirag Paswan ने रखी हैं जिनका जिक्र अब हो रहा है। चार शर्तें बताई जा रही हैं कि एक तो चाचा को बाहर करिए, नीतीश कुमार से फिर दोबारा आपको संबंध नहीं रखना है। इसके अलावा एक चीज ये भी कि दो हज़ार चौबीस के लिए अभी से हमको बताइए कि कितनी सीट देने वाले हैं आप, और हमको केंद्रीय पद तो आप दे ही रहे हैं, वो तो एक अलग की बात है, हमारी पार्टी कितनी सीटों पर लड़े। तो कुल मिलाकर कितनी सीटें आपको नजर आ रही हैं कि लोकसभा चुनाव में या फिर उसके आगे एक साल बाद ही विधानसभा चुनाव होना है, तो बीजेपी कितनी सीटों पर आपको लग रहा है कि इनको सीटें दे सकती है जिससे ये भी संतुष्ट रहे और बीजेपी को कुल मिलाकर फायदा भी हो बिहार में, क्योंकि वहां जातीय समीकरण ज्यादा चीज मायने रखता है बिहार और यूपी में तो खासकर।
खास तौर पर सही बात है, लेकिन देखिए कि दूध का जला छाछ फूक फूक कर पिएगा। <laughs> अब हम लोगों ने इस बात को देखा था कि किस तरह कि Chirag Paswan ने असेंबली के जो चुनाव हुए थे बिहार में दो हज़ार बीस में, तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ तो उन्होंने कोई भी कैंडिडेट नहीं खड़ा किया और जनता दल यूनाइटेड के खिलाफ कैंडिडेट खड़ा कर दिया और लड़ाई को वहां वहां त्रिकोणीय बना दिया, जिससे आर जे डी को बड़ा फायदा हुआ और आर जे डी आज सबसे बड़ी दल वहां पर बिहार में है।
हाँ, हाँ।
तो और वो काम उन्होंने बी जे पी के साथ नहीं किया, तो कमोबेश बी जे पी की भी वही संख्या है जो आर जे डी की है, एक दो सीटें वो पीछे हैं। ये दोनों दल तो फायदे में रहे, नुकसान में नीतीश जी चले गए, क्योंकि जहां जहां त्रिकोणीय संघर्ष हुआ वहां आर जे डी जीत गई, भारतीय जनता पार्टी के सारे वोट लोक जनशक्ति पार्टी को मिल गए और लोक जनशक्ति पार्टी का कैंडिडेट भले ना जीत पाया हो, लेकिन जनता दल यूनाइटेड के कैंडिडेट को हरवाने में उसने अहम भूमिका निभाई और ये आधी सीटों पर करीब करीब बिहार के हुआ जिन पर जनता दल यूनाइटेड लड़ रही थी।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में अदावत नीतीश कुमार के साथ कहीं ना कहीं व्यक्तिगत हो गई Chirag Paswan की, और अपने विरोध में नीतीश कुमार का विरोध करने के क्रम में वो लगातार कंसिस्टेंट रहे हैं, क्योंकि उनकी जो राजनीतिक सूर्योदय है वो तो एन डी ए के साथ हुई है। वो पहला चुनाव जब लड़ने गए दो हज़ार चौदह में तो वो एन डी ए के उम्मीदवार थे, दूसरी दफा भी जब वो लड़े तो वो एन डी ए के ही उम्मीदवार थे।
हम्म। हम्म।
वो अभी तक आर जे डी के साथ राजनीति नहीं उन्होंने किया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि नीतीश कुमार जब दो हज़ार पंद्रह में छोड़कर चले गए, उसके बाद से जो विरोध उन्होंने किया, क्योंकि दो हज़ार चौदह के चुनाव में नीतीश कुमार तो एन डी ए के साथ थे नहीं, और वो तो अकेले लड़ रहे थे। दो हज़ार पंद्रह के चुनाव में तो वो साथ थे नहीं, वो तो अकेले लड़ रहे थे, वो एन डी ए के साथ नहीं थे, वो आर जे डी के साथ थे। दो हज़ार पंद्रह आते आते उन्होंने आर जे डी का दामन थाम लिया था। तो ऐसे में Chirag Paswan की जो राजनीति है शुरुआती वर्षों में नीतीश की खिलाफत में बीती है, तो वो उस खिलाफत की लाइन को वो कंसिस्टेंटली बना करके रखे हुए हैं।
हम्म।
उन्हें लगता है कि इन्हें बहुत मौका मिला है और इन्होंने मौके जस्टिफाई नहीं किए हैं। बिहार जैसे पिछड़े राज्य को अभी तक दो हज़ार पाँच से लेकर के दो हज़ार बाईस तक जब सत्ता मिली एक व्यक्ति को, तो कहीं और होना चाहिए, आगे होना चाहिए, लेकिन डेवलपमेंट के सारे इंडिसेस पे बिहार सबसे पीछे रहता है। तो इसकी क्या वजह है? ये सवाल वो अपने भाषणों में लगातार करते रहते हैं। और भले ही भारतीय जनता पार्टी चली गई नीतीश के साथ दो हज़ार सत्रह के बाद, लेकिन उन्होंने इस सच को नहीं स्वीकारा और दो हज़ार बीस में भी उन्होंने उनका उनके खिलाफ चुनाव लड़ा और उसी का खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ा कि नीतीश कुमार ने उनकी पार्टी तुड़वा दी।
Chirag Paswan के पास क्या कोई दूसरा ऑप्शन है कि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ अगर ना भी जाएं तो फिर उनके पास ऑप्शन क्या है? वो किस बिना पे भारतीय जनता पार्टी को किस से जो है कॉम्प्रोमाइज करवा पाएंगे? क्योंकि जो जिस तरह से वो शर्तें रख रहे हैं उससे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने अगर मना कर दिया कि ठीक है हम नहीं करेंगे आपके साथ, तो इनकी सियासत तो और हाशिए पर चली जाएगी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में मना करने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि मना करने की न उसके पास वजह है, है ना, और नहीं उनकी Chirag Paswan से कोई अदावत है।
हम्म
Chirag Paswan को उन्होंने दूर इसलिए कहा था किया था क्योंकि नीतीश कुमार ने कहा, नीतीश कुमार ने गुस्से में आकर वो पार्टी तोड़वाई।
हम्म हम्म
वो लंबी कहानी है जिसमें कि उनके चाचा उनसे अलग हुए, सारे सांसद अलग हो गए, क्योंकि बिहार में नीतीश जी की सरकार थी और उन्होंने पूरी कहानी मीडिया के सामने रखी Chirag Paswan ने कि किस तरह से उनकी पार्टी को तोड़ा गया, परिवार भी टूट गया।
हम्म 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 हम्म
तो उनकी जो नाराजगी है नीतीश कुमार से तो वो बहुत ज़्यादा है और इसी कारण से वो अभी भी नीतीश कुमार की खिलाफत कर रहे हैं। पर आपने बड़ा माकूल प्रश्न किया कि भारतीय जनता पार्टी के सामने अब शर्तें रखने की क्या वजह हो सकती है, अब तो स्वाभाविक तौर पर मिल जाना चाहिए।
हम्म
देखिए, सियासत में तो आप जानते हैं कि कोई चीज़ परमानेंट होती नहीं है।
हम्म
आज की तारीख में तेजस्वी यादव ने कई बयान पीछे दिए जिसमें कि उन्होंने कहा कि Chirag Paswan को हमारे साथ होना चाहिए। उनके भाई तेज प्रताप यादव ने भी कहा कि Chirag Paswan को हमारे साथ होना चाहिए। लालू यादव ने कहा कि सारा वोट पासवान जाति का चिराग के पास है, चाचा के पास कुछ नहीं है। लालू यादव वहां के बड़े एक मजे हुए राजनीतिज्ञ जो हर जातीय गुणागणित को बहुत बेहतर समझते हैं, तो ऐसे में एक welcome sign उनके पास आर जे डी की तरफ से है और R J D will call the shots in Bihar, ये तो तय है।
हम्म
आने वाले दिनों में जो स्थिति बन रही है, उनकी सीटें भी ज्यादा हैं और नीतीश कुमार अपने आप को लगता है ऐसा जैसे वो दिल्ली में घूम रहे हैं, बिहार की राजनीति से थोड़ा अलग भी कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे में आर जे डी के साथ Chirag Paswan की संभावना हमेशा कायम है। आज की तारीख में नीतीश प्लस आर जे डी मिलकर के एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनाते हैं जिसकी वजह से बी जे पी को चिंता करनी पड़ रही है बिहार के चालीस सीटों को लेकर। अगर फर्ज करें कि उसमें Chirag Paswan भी जुड़ जाते हैं तो ये कॉम्बिनेशन तो और भी ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है, जिसमें नीतीश भी होते हैं, आर जे डी भी होते हैं और चिराग भी होते हैं।
हम्म हम्म
बेशक चिराग अपनी विरोध को कायम रख सकते हैं, लेकिन चूंकि अब मुख्य उसमें चेहरा जो होंगे वो तेजस्वी होंगे, तो इस कारण से वो राजनीतिक गुणागणित और फायदे के लिए कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं।
हम्म
कॉम्प्रोमाइज उनका इधर भी है, ऐसा नहीं है कि वो शहर से आना चाहेंगे, क्योंकि आखिर भारतीय जनता पार्टी ने ही तो उन्हें दूर किया था ना, तो किसी कॉम्प्रोमाइज के तहत ही तो वो आ रहे हैं, तो ये कॉम्प्रोमाइज वो उधर भी कर सकते हैं।
हम्म चाचा कितना असर डालेंगे पार्टी, क्योंकि टूट गई, एक तरफ चाचा चले गए और एक तरफ चिराग आ गए। आ, चाचा का ना रहना पार्टी के लिए कितना नुकसानदायक है या फिर चिराग की सियासत के लिए कितना अच्छा है, क्योंकि वो अब एक वन एंड ओनली वाले स्थिति में आ गए।
जी हाँ, देखिए, जब तक पार्टी टूटी नहीं थी तो रामविलास पासवान की लेगेसी के दम पर राजनीति कर रहे थे, चाहे चाचा हो चाहे चिराग हो, और अचानक से पार्टी टूट गई, हाशिए पर चले गए पांच सांसद एक तरफ, तो जिसको कहा जाता है कि जमीन से फिर राजनीति शुरू करना, चुनाव चिन्ह बदल गया, पार्टी बदल गई, सब अपनों ने साथ छोड़ दिया और वो सत्ता के साथ हो गए।
हम्म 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 हम्म
यहाँ केंद्र में सत्ता पशुपति पारस के पास, और पशुपति पारस चाचा नजदीक थे नीतीश कुमार के, तो राज्य में भी सत्ता उनके पास, और सत्ता से दूर राज्य में भी और केंद्र में भी चिराग की ये स्थिति हो गई।
हम्म
तो ऐसे में उन्होंने एक नया तरीका निकाला।
हम्म
उनकी राजनीति को जो मैं परख रहा हूं उसमें मैंने पाया कि उन्होंने लोगों के बीच जाकर के अपने आप को विक्टिम बताना शुरू कर दिया। और आप जानते हैं सियासत में उत्तर प्रदेश, बिहार क्या ही तो पूरे देश की सियासत में है कि जो अंडरडॉग होता है जनता उसके साथ स्वभावतः चली आती है कि देखिए मेरे साथ धोखा हुआ है।
हम्म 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 हम्म
तो पब्लिक एट लार्ज और उनकी जाति विशेष करके उनके पीछे लामबंद हो गई। और ये बात हुक्मरानों ने दिल्ली में भी देखा और बिहार में भी देखा, और कैसे चाचा उनके हाशिए पर जाने लगे, क्योंकि मंत्री के तौर पर भी जो मौजूदगी थी रामविलास पासवान की केंद्रीय मंत्रिपरिषद में, उसका दस परसेंट भी उनकी मौजूदगी पशुपति पारस जी की नहीं यहां पर दिखी।
हम्म हम्म
तो एक तो युवा नेतृत्व, युवा चेहरा, दूसरी ये कि पिता का जो भी कमाया हुआ होता है यश, वो हमारे समाज में बेटे को जाता है, वो एक नियम भी है जिसको कि हम और आप बदल नहीं सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
भाई को जाता हुआ मैंने कम देखा है, पुत्र को जाता हुआ।
हम्म
और दूसरी उनकी अपनी मेहनत पिछले एक सालों में, जिसमें कि वो तो उत्तर प्रदेश में भी देख सकते हैं शिवपाल और मुलायम, तो इस तरह से उन्होंने, और तीसरा उन्होंने जो एक साल अपना मेहनत किया लोगों के बीच जा जा करके और वो क्राउड में घुस करके जो एक नेता के तौर पर अपने आप को निखारने की बात होती है, अपनी कमियों को दूर करते हुए, बहुत से कहा, कहा जाता था कि बहुत से उनके सहयोगी थे जिससे लोग नाराज रहा करते थे, उन्होंने तमाम सहयोगियों को दूर किया, खुद जनता के पास चले गए और सबके पास जाकर के कहा कि मेरा नुकसान हुआ, मैं आज अकेला हूं, मेरी माँ केवल मेरे साथ है।
वो तो उत्तर प्रदेश में भी देख सकते हैं कि मुलायम सिंह यादव, शिवपाल, हाँ।
और उसके बाद धीरे धीरे करके परिवार के वो लोग उनके करीब भी आ गए हैं जो लोग आ, अपने आप को पशुपति पारस के करीब नहीं पा रहे हैं, और इस तरह से उन्होंने अपना एक पारिवारिक कुनबा भी तैयार कर लिया और पार्टी जो अपनी उन्होंने बनाई उसमें तमाम वो लोग जो पहले रामविलास पासवान के साथ उनको जोड़ लिया। अब इस बात को ऑब्जर्व करने वाले जितने राजनीतिक दल हैं, चाहे वो आर जे डी हो चाहे वो बी जे पी हो, उन सबों ने इस बात को देखा कि अब जबकि वोट्स इनके पास आ गए हैं, इनकी स्थिति कमोबेश रामविलास पासवान वाली हो गई है, तो क्यों ना फिर इनको अपनी तरफ मिलाया जाए।
हम्म हम्म
राजनीति में कोई परमानेंट दुश्मन भी तो नहीं होता है। तो भारतीय जनता पार्टी अगर उन्हें अपनी तरफ खींचने के लिए मंत्री पद या ये दूसरी तरह की बातें कर रही है तो ये बहुत स्वाभाविक है। लेकिन जो आखिरी बात आपने कही कि आ, क्या वो मंत्री पद से मान जाएंगे या फिर वो सीटों के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आपको याद होगा सीटों की वजह से उनकी हाँ क्लैश शुरू हुई थी, वो ज़्यादा सीट चाहते थे।
क्लैश हुआ। हम्म
देखिए, जितनी सीटें उनको दी गई थी जस्टिफाई नहीं हो पाया था, ये तो सच है। तो भारतीय जनता पार्टी उन्हें कम सीट देना चाहती थी, ये उन्हें स्वीकार्य नहीं था और उन्होंने अपनी रसूख अकेले दम लड़कर दिखाई है, तो एक स्पेस तो बन गया है। अब ऐसे में वो चाहेंगे कि जो बीस महीने के आसपास बाद चुनाव होने हैं, लोकसभा की सीटें आप बता दीजिए कि मुझे कितनी मिलने वाली हैं और फिर हम उस पर काम करना शुरू कर दें, ये मेरी कोशिश होगी।
हम्म हम्म
विधानसभा में रफली कितना हमें सीट देंगे, तो केवल मंत्री पद पर वो तैयार हो जाएंगे, मुझे इस बात में जरा शक लगता है। उनकी कोशिश है कि मेरी पार्टी मजबूत बने और मंत्री पद में अब बहुत ज्यादा चमक नहीं रह गई, क्योंकि अगर आप साल भर के लिए मंत्री या बारह पंद्रह महीनों के लिए होते हैं तो बहुत कर पाएंगे अपने कंस्टिट्यूएंट्स के लिए, ऐसा है नहीं। लेकिन अगर अपनी पार्टी को ज्यादा सीटें ले लिया आपने और मजबूत कर लिया तो वो ज्यादा बड़ी बात होगी। तो संभावना यही व्यक्त की जा रही है कि वो मंत्री पद तो उसका एक पक्ष होगा, शायद न भी हो, क्योंकि उनकी कोशिश होगी कि बस चाचा मंत्री न रहें, उनकी कोशिश तो यही होगी, खुद बने न बने लेकिन हमारी पार्टी को सीटें ज्यादा मिल जाए।
हम्म हम्म
ऐसे में जबकि बी जे पी के पास सहयोगी नहीं है तो वो ज्यादा उनका आ, आ, एक तरह से फोकस होगा।
हम्म कुल मिलाकर राजनीति बिहार की जिस तरफ जा रही है, आम चुनाव में बिहार के अंदर Chirag Paswan एक फैक्टर होने वाले हैं, इस बात को लेकर चला जा सकता है, समझा जा सकता है।
हाँ, Chirag Paswan फैक्टर हैं। Chirag Paswan अपने साथ एक पर्टिकुलर वोट बैंक लाते हैं, पर बी जे पी का काम सिर्फ इतने से चल जाएगा ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म
बी जे पी को और भी कुछ करना पड़ेगा।
नहीं, जैसे जैसे हुआ ना चुनाव में आ, इन्होंने नीतीश कुमार को कहीं ना कहीं झटका दिया, उनके जो वोट थे वो डाइवर्ट करने की कोशिश की हाँ। और कर भी ले गए बहुत सारी, तो नीतीश कमजोर हुए। तो ये फैक्टर तो ये तो ब्रह्मास्त्र जो है अगर बीजेपी के हाथ में होगा तो कहीं ना कहीं विपक्ष वहां पर कमजोर करने की कोशिश अगर कर पाएंगे तो अच्छा ही रहेगा बीजेपी के लिए।
नहीं, चिराग ने देखिए ये बात कही है कि अब मैं कभी भी चुनाव जो लड़ूंगा बिहार में तो अकेला नहीं लड़ूंगा, मैं किसी गठबंधन का ही हिस्सा होऊंगा। लेकिन जैसा आपने कहा, एक ब्रह्मास्त्र की तरह अपने आप को स्थापित करने में दो हज़ार बीस का चुनाव बड़ा काम आया है।
हम्म
उन्होंने अपनी एक आइडेंटिटी बना ली है कि मेरे पास इतने वोट बैंक हैं और मैं किसी के बहकावे में आने वाला नहीं हूं, मेरी जो राजनीतिक चॉइसेस हैं वो मेरे हित अहित पर आधारित होंगी।
हम्म हम्म
तो ये तो तय हो गया है। लेकिन बीजेपी Chirag Paswan को लेती है तो एक पहला स्टेप होगा अपने दायरे को बढ़ाने का।
हम्म
अभी तक जेडीयू के साथ वो बड़े निश्चिंत रहते थे कि चलिए जेडीयू के सत्रह अठारह फीसदी वोट या पंद्रह फीसदी वोट आ जाएंगे, हमारे बीस बाईस फीसदी है तो विनिंग मार्जिन पैंतीस सैंतीस परसेंट का हो जाता है आराम से।
हम्म हम्म
लेकिन अब वो झटके से जो सत्रह परसेंट चला गया है तो उसे भरने के लिए छह परसेंट चिराग के वोट पूरे नहीं पड़ेंगे, उनको और भी चाहिए होगा। और इसीलिए कहा जा रहा है कि चिराग अपने ऑप्शंस तोलेंगे, क्योंकि मंत्री पद पा करके बीस पच्चीस और चौबीस और दो हज़ार चौबीस और दो हज़ार पच्चीस को रिस्क में डालना क्या उनके लिए बेहतर होगा, या फिर मंत्री पद पा करके वो स्थिति अपनी ऐसी मजबूत कर लेंगे कि वो अपनी सीटें जिता ले जाएं। क्योंकि सब मान करके चल रहे हैं कि जो रेनबो कोalition तेजस्वी यादव नीतीश कुमार का बना है वो वोटों के लिहाज से जो ऊपर से दिखता है वो भारतीय जनता पार्टी की जो वोट संख्या है उससे ज्यादा है। बीच में खड़े चिराग को तय करना है कि वो इधर जाते हैं या उधर।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया संजीव जी जुड़ने के लिए। और हमारे दर्शक भी कमेंट करके बता सकते हैं कि Chirag Paswan कितना बड़ा फैक्टर दो हज़ार चौबीस में बिहार की राजनीति के मद्देनजर हो सकता है। चालीस सीटें बिहार से आती हैं, उसमें क्या इफेक्ट डाल पाते हैं वो, और क्या बीजेपी उनको कन्विंस कर पाती है, क्योंकि उन्होंने कुछ शर्तें भी अपनी रख दी हैं। उन शर्तों को लेकर क्या होगा उसकी अपडेट आप News24 पर ले सकते हैं। हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको ये चर्चा कैसी लगी। बहुत बहुत शुक्रिया।